बागली थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम छतरपुरा में एक महिला अपने तीन बच्चों के साथ घर से लापता हो गई थी, जिसके बाद बागली पुलिस द्वारा सक्रियता से कार्य करते हुए उक्त महिला को सी सी टी वी कैमरे के आधार पर ढूंढकर परिजनों के सुपुर्द किया गया। बागली के ग्राम छतरपुरा में एक किसान के खेत पर काम करने वाले मांगीलाल भिलाला की पत्नी अपने घर से तीन बच्चों के साथ दस अक्टूबर को बिना बताए कहीं चली गई थी, जिसको लेकर पति मांगीलाल द्वारा बागली थाने पर गुमशुदगी दर्ज कराई गई थी। बागली थाना प्रभारी दीपक यादव के अनुसार फरियादी की पत्नी अपने तीन बच्चों के साथ बिना बताए घर से चली गई थी। शिकायत मिलने के बाद उनके द्वारा एक टीम बनाई गई, जिनके द्वारा लगातार इस और सक्रियता से कार्य किया गया। शुरुआती दौर में पुलिस को चापड़ा बागली मार्ग पर स्थित पेट्रोल पंप पर लगे सी सी टी वी कैमरे में उक्त महिला एक यात्री बस में बैठकर चापड़ा की ओर जाती दिखाई दी, जिसके बाद उक्त बस चालक से इस संबंध में जानकारी ली गई, जिसमें पता चला कि महिला चापड़ा से इंदौर की ओर गई है। वहीं इंदौर में भी बस स्टैंड व अन्य स्थानों के सी सी टी वी फुटेज check किए गए, जिसमें महिला को देखा गया। यादव ने बताया कि पुलिस द्वारा बस स्टैंड इंदौर पर जानकारी ली गई, जहां से पता चला कि महिला कानपुर गई हुई है। पुलिस द्वारा एक सप्ताह तक कानपुर में रहकर सर्चिंग की गई, जिस दौरान महिला को जिला कन्नौज में उसके रिश्तेदार के यहां से बरामद किया गया। बागली से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
दो हज़ार बाईस को एक महिला अपने तीन बच्चों के साथ में अपने जहां छतरपुरा में रहती थी वहां से चली गई थी, जिसके पति के द्वारा रिपोर्ट करने पर उसमें महिला के गुमशुदा और बच्चों का तीन सौ तिरसठ अपहरण का मामला कायम किया गया था। इसके बाद विवेचना के दौरान चूँकि महिला के पास कोई मोबाइल नहीं था तो सी सी टी वी फुटेज के आधार पर आसपास पूरे बागली के क्षेत्र में हमने सर्च किया, जिसमें कई सी सी टी वी फुटेज में वो महिला अपने बच्चों के साथ में जाते दिखी और बस में बैठते हुए इंदौर तरफ जाते हुए दिखी। देखिए, फिर हमने हमारे द्वारा इंदौर में बस स्टैंड पर जाके तलाश किया गया, जहां पर हमें पता हुआ कि वो एक बस में बैठ के कानपुर गई है। जो हमारी एक पुलिस टीम कानपुर जाके वहां पे उन्होंने लगातार सात दिनों तक सर्चिंग करी और लड़की को और बच्चों को, महिला और उसके तीनों बच्चों को कल दिनांक को लेकर आज पुलिस के सुरक्षित लेकर आई है और उसके परिवारजनों को सुपुर्द किया गया।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।